हेलो विवर्स मैं डॉक्टर वाहिद बेग जेपूर इंडिया से आए आज बात करते हैं एक और युननी मफरत दवा की बारे में एसिंगल ड्रग अस्रॉल यानि सर्फगंधा इसको छोटी चंदन छोटी चंदर चंदर और छोटी चांद भी कहते हैं रालफल या सर्बंडीना इंगलिश में कहते हैं पागल की बूटी पागल बन की बूटी इस नेक रूट भी खा जाता है इस तरह से इस दवा के कई नाम हैं ये एक छोटा सा दरخت होता है उसकी जड़ होती है इस जड़ को पीस करके दवा के तौर पर इस्तिमाल किया जाता है इस जड़ का जो एक खास असर है वो मुसक्किन असर है इसका मिजाज सर्द वा खुशक है लेकिन खुशकी इसके अंदर बहुत कम है सर्दी जादा पाई जाती है और सर्दी कुछ इस तरह की है कि जो उजू हैं जहां पर के तरी होती है तो वहां ये तरी पैदा कर देती ह उस तरह से ये सर्दी है इसकी इसकी मुसक्किन होने की जो एक मिजाज है टेंडेंसी है उसकी वज़ा से ये जिस्म के कई और्गन्स पे खास तोर से नर्वस सिस्टम और रेस्पाइटी सिस्टम और काडिलोजी में बहुत अच्छा काम को पादी है यही वज़ा है कि इसको बलड पेशर की एक खास दवा माना जाता है हाई बलड पेशर चुकि ये जो कल्ब की गर्मी है उसको कम करती है क्योंकि दिल हमारे जिस्म का सबसे गरम हुजू है और उसमें जब और हरारत बढ़ती है blood pressure high की वज़े से तो उसको ये कम करती है उसकी speed को कम करती है इस तरह से blood pressure नॉर्मन हो जाता है लेकिन इसका बहुत लंबा इस्तिमाल जो काडियक मसल से उनको कमसोर करता है इसलिए इसको जरूत पढ़े तो कुछ महा देने के बाद कुछ गफ़तों के लिए रोग दिया जाए और फिर दिया जाए इसका एक खास इस्तिमाल respiratory system में भी है जहां पर की lungs में congestion हो चाहे वो अस्तिमाटिक हो जब की गर्मी की वज़ा से खुशकी पेदा हो करके तशनूस होता है एक construction है सीने में congestion है और बलगम नहीं निकल रहा है उस हरारत उस गर्मी की वज़े से गाड़ा हो गया है चिपका हुआ है और तशनूस है खिचाओ है तब ये दवा लंग्स को शितिल करती है तसकीन देती है रिलेक्स करती है और इस तरह से वो बलगम आसानी से छूट करके फिर अपनी कुवत मदेबरा अपना काम करने लगती है और वो अब आसानी से बलगम निकल जाता है बाहर हो जाता है इसी तरह से इसको खास बलके मेरे हाँ पर ये खास तोर से इस मकस्द के लिए इस्तिमाल होती है आम तोर से पांसो मिली ग्राम काफी उटी है हाला कि कभी कभी दो ग्राम तक दीचा सकती है लेकिन वो देना ठीक नहीं है मेरी सला नहीं रहेगी क्योंकि 500 mg के देने के बाद गनूद गी आती है और कुछ लोगों को उल्टी भी हो जाती है कुछ को बरदाश्ट नहीं भी होती है लेकिन 500 mg, 60-700 mg या 1 mg तक ये सेफ है जब हमें सिर्फ नींद का मसला हो भी विचाओ नीहाँ विचिन का में अक्षर नींद आती है और जब दिमाग में खुश्की की वज़ए से नीध नहीं आ रही हो उस वक्त हम सोते वक्त एक गोली 500 mg का कैपसूल के शौंपयों में भी दे सकते है सोते वक्त देते हैं तो अच्छी नीध आ जाती है लेकिन अकर किसी को owersादा खुश्की है तब हम यह करते हैं कि इसके साथ हम वजन जो मखस तोखम कदू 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 के मखस पीस करके मिलाते हैं और फिर गोलिया बनवाते हैं या केपसलाते ही रुँर तबती जाती है तो उस तरह से ये जो तर्ती में दिमाग, दिमाग में तरी अच्छी पैदा करता है और अच्छी नहीं आने लगती है जिनका मिज़ाज गरम है, साफराभी मिज़ाज है, दिमाग में जादा खुश्किय है, वहाँ पे हम ये देते है लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको इसकी जरूत तो है, लेकिन उनके दिमाग में या तो बलगमी मादा है, या उनको नजला जुकाम रहता है तो ऐसे लोगों को इसमें कम से कम 25% और कभी 50% काली मिर्च पीस करके शामनोर के गोली बनाई जाती है जब बलगमी मिजज़ वालों को हम अगर तनहा ये देते हैं तो नाक में कंजेशन होने लगता है, नाक बंद होने लगती है, नजला होने लगता है, वहाँ पर बलगम का इस्दिमा होने लगता है, जमा हो जाता है तो इसलिए ऐसे कैसेज में जब कि आपको लगताए कि मिजाज में बलगमित है तरही है तो आप फल फल सहा के साथ इसकी गोली बना करके है जब आपकό लगताए कि खुशकी है तो आप मवस कदू के साथ बना करके दे और जब ऐसा कुछ जादी किसी चीज़ की नहीं लगती है और वली तो आप सिंपल सर्वगंदा की गोली बना कर दे सकते हैं जैसा कि मैंने बताया असरॉल जादे तर गर्मी की वज़ा होने वाले या सफरा की वज़ा से कहें हम होने वाले अमरास या और जादा बहतर लफस होगा तहरीक जब कहीं पर हरायत की वज़े से तहरीक पैदा होती है तो उसको जब तसकीन की जरूत होती है तो उस मकसद के लिए हम असरॉल को इस्टिमाल करते हैं चाहे वो पेट का दर्द हो या मैदे का जखम हो खासतोर से जज़नल सर के लिए या ब्लड पेशर हाई हो या नींद की कमी हो या कब्स हो कब्स में हम इसको अगर आप इसको गुलकंद के साथ मिला करके दें तो बहुत अच्छे रिजर्ट्स रेते हैं आप इसको हलेला जर्द के साथ मिला कर दी दे सकते हैं तो इस तो इस तरह से जो में चोटी चांद जो है पहले छे जमानों में ये सर्पगंधा इसका नाम इसलिए हुआ कि पहले के जमानों में साब्ट के जहर को ताहले कि हिसाब के काटे के इलाज की तोर पे इस दवा का बहुत इस्तिमाल होता था कुछ लोग कहते हैं कि इसमें सर्थ किसी खुश्भू आती है लेकिन बुक्स में जो लिखा है वो इस तरह से मिलता है शायद ये बात सही भी हो क्योंकि इसका मिज़ाज जिस तरह से सर्दी की पैदा करना है और हरारत को या इस जराब बेचेनी या तहरीक को खत्म करना है तो कुछ हो सकता है कुछ जहरी लिसाब इस तरह की हों जिनका जहर की सफरावियत जिसम के अंदर बढ़ाता होगा या खुन को बहुत पतला करता होगा तो ऐसी जगाओं पर शायद इसका इसका इस्तिमाल मुनासिब रहा होगा वहराल इस माकसद के लिए मैं कभी इस्तिमाल भी नहीं की इसलिए इसका प्रज़र्बा मुझे नहीं है अस्तिमाल के बारे में एक बहुती डिटल्ड डिसकशिन किया जा सकता है यह युनानी फर्मकोपिया की एक बहुत ही खास बहुत ही मुफीड जड़ी है लेकिन हम आएए पहले देखते हैं असरॉल का पोधा और असरॉल की जड़ उसके बाद थोड़ी से बात और करें तो आएए देखते हैं असरॉल का पोधा इनफेक्ट मैं बता दू असरॉल का पोधा मैंने बागों में भी देखा है जो कद्या आदम यानि के पांच्छे पोट साथ पुर्टा कूंचा देखा है मैंने लेकिन मैं किसी वज़ा से उनका वीडियो नहीं बना सका मैंने अपने घर पर ही इस पोधे को लगाया बढ़ा किया और साहिशी बाते छोटी गंबले में इतना बढ़ा नहीं हो सकता जितना बढ़ा हुआ वो हम देखते हैं उससे काफी कुछ समझ नहीं आता है यह आप देख सकते हैं सर्पगंधा सर्पगंधा का पौदा है यह यह इसके फूट्स देख सकते हैं आप इसक बहुत ज्यादा फूट्स लगते हैं इस पूदे में पूरे पौदे में फूट्स ही फूट्स लेते हैं यह देख सकते हैं आप इसका एक फूट यह अब सूख रहा है इस तरह से यह फूट्स सूखते रहते हैं ज़ड़ते रहते हैं और नए आते रहते हैं आप देख सकते हैं नए भी छोटे छोटे आ रहे हैं बस यह एक सिलसला यह कंचुनिटी बनी रहती है इसके पत्ते देखिए आप तो यह सर्पगंधा और देखिए वीवर्स अब सर्पगंधा का पोधा सर्दियों में हमने जो इससे पहले देखा भी वो गर्मियों का था गर्मियों में वो बिल्कुल फ्रेश रहता है और सर्दियों में देखिए इसमें पत्ते भी कम हो चुके हैं फ्रूट्स भी बहुत कम हो गए हैं छोटे हो गए हैं पत्तों में जो हर्याली है जो सबजी है वो भी कम हो गई है आप देख सकते हैं तो इस तरह से इसमें पत्ते भी गिर चुके हैं और इतिफाक से देखिए बास ही ये भूई आउला का पौधा हलाके ये बारिशों का पौधा है लेकिन चुके इस पौधे को यहां पर इस मठके में इस घड़े में खूब पानी मिलता है रोज पानी मिलता है इसलिए ये अभी तक भी सरस्प्तों शादाब हरा भरा है बहर हाल हम देख रहे हैं सर्पगंदा और हाँ बाई चांस गिलोई की बेल भी और ये देखिए विवर्स अस्रॉल यानि सर्पगंधा इसकी जड़ें इतनी मोटी भी होती है और देख सकते हैं बारी पतली भी होती है बहुत मुश्किल से पिस्ता है ये राव वॉल्फिया जैबनु के बाद वो है राव वॉल्फिया सर्पगंधा चोड़ी चांस इसकी अपनी खास इसमेल होती है बहुत ही हलकी जिसको आप बहुत ही जादा तजर्बे के बाद महसूस कर पाएंगे लाइट ये लो कलर तो डियर यूनानी फिजिशन्स अभी आपने देखा छोटी चंदल का पोधा और छोटी चंदल की चड़ रावल फिलिया सर्पेंटिना जैसा कि मैंने बार बार कहा कि ये दवा तहरीक को कम करने या सही करने के लिए तसकीन देने के लिए इस्तिमाल की जाती है इसी लिए इसको इस तरह के अमराज में इस्तिमाल किया जाता है जहाबर की तहरीक बड़ी हुई हो और जहां अल्रेडी तसकीन या सुकून की या खामोशी की अलामते वहां इसको इसको इस्तिमाल नहीं करते हैं जैसे की जो डिप्रेशन वाले पैशेंट्स हैं जो चुप रहते हैं खामोश रहते हैं एक तरफ बैठे रहते हैं जिनका बीपी लो रहता है ऐसे पैशेंट्स को हम यह नहीं देते हैं लेकिन वो पेशेंट्स जिनकों किमाली खुलिया है जुनून है या किसी तरह की बेचैनी है दोड़ते हैं भागते हैं चीखते हैं चिलाते हैं मारते पीटते हैं या खुद को जोट पहुचाते हैं या किसी भी तरह की तरह की हरकत करते हैं जोश में रहते हैं ऐसे लोगों क सर्पगंधा बहुत फाइदा करती है बलके उनकी ड्रग ऑफ चाइस है ये सर्पगंधा के जादे इस्तिमाल से लॉस अफ लिबिडो यानि के खाइश जिमा कम हो सकती है कुछ केसेस में कभी कभी दस्त भी देखे जाते हैं लेकिन वो ऐसी प्रॉब्लम नहीं है अगर इसकी मख़ार खुराक सादा हो जाती है तो पसी ना आता है और इसके बाद कुछ टायम बाद भी ठीक हो जाता है तो इस तरह से हम एक बार फिर से इसकी रिवियू अगर करें तो चूके इसका मिजा सर्दवा खुश्क है इसलिए इसको हम जो गर्मी या इस्तराव वाले बेचनी वाले मर्ज हैं जाए प्लट पेशराई हो या मैदे में सफरावियत बढ़ी हुई हो या किसी को बेचनी हो ऐसे पैशेंस में इसका इसकी इसकी मग्तार खुराक 200-500 मिली ग्राम या 7500 मिली ग्राम तक मुनासिब हो करती है एक ग्राम तक आमतोर से चलती है इसके बाद नहीं दें तो जादा बहतर है लाल इतना ही अलाहाफिस